इस क्रीम का उपयोग पिंपल्स, कील, मुहासे, एक्ने की समस्या को ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर छोटे बड़े दाने हो जाते हैं या फिर फुंसी की समस्या रहती है तो उन सारी समस्याओं को ये क्रीम ठीक करने का काम करता है। यानी पिंपल्स और एक्ने की समस्या को ये जड़ से ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। और इस क्रीम का उपयोग स्किन यानी त्वचा से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम त्वचा पर यानी स्किन पर अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। इस क्रीम का डोज क्या होता है, ये क्रीम लगाना कैसे होता है, ये क्रीम एक दिन में कितनी बार लगाना होता है, इस क्रीम का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। जैसे कि अगर किसी के फेस पर यानी अगर किसी के चेहरे पर पिंपल्स की समस्या रहता है, एक्ने की समस्या रहता है, जैसे कि आपने देखा होगा पिंपल्स और एक्ने की समस्या आजकल काफ़ी ज़्यादा देखा गया है। जैसे कि 12 साल की उम्र से लेके और 16 साल, 15 साल, 14 साल, 13 साल, 17 साल, 18 साल, 22 साल, 26 साल तक अगर लोगों को पिंपल्स या फिर एक्ने की समस्या कंटिन्यू बना रहता है और वो ठीक नहीं होता है, बहुत सारी मेडिसिन, बहुत सारे दवा, बहुत सारी क्रीम वो यूज कर लेते हैं, उसके बाद में भी उनके चेहरे पर पिंपल्स और एक्ने की समस्या जो रहती है उस समस्या को ये क्रीम जड़ से ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। और जैसे कि अगर त्वचा पर किसी भी प्रकार का अगर कोई बैक्टीरियल संक्रमण हो जाता है, यानी एक प्रकार से हम आपको समझा सकते हैं कि अगर आपके त्वचा यानी इसके स्किन पर किसी भी प्रकार से अगर किसी कारण से बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, उसकी वजह से आपके स्किन पर फफोले पड़ जाते हैं, छोटे-छोटे दाने पड़ जाते हैं, कभी-कभी आप खुजली करते हैं, खुजली आपके जैसे कि आप अपने स्किन यानी अपने त्वचा पर आपने खुजली किया, वहाँ पर दाने पड़ जाते हैं, लाली पड़ जाता है, जलन की समस्या होने लगती है, भभक सा महसूस होता है, तो इन सारी समस्याओं को ये जो क्रीम है ना, ये ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के भी द्वारा ये क्रीम काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि जब किसी के चेहरे पे फोड़ा फुंसी की समस्या हो जाता है तो उसमें क्या होगा होता है कि छोटे छोटे दाने निकल आते हैं फेस पर। फेस उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा भद्दा दिखाई देने लगता है और फेस पर जब छोटे छोटे दाने निकल आते हैं तो उसमें से पस निकलने लगता है, मवाद सा निकलने लगता है। एक दाना आपके एक साइड में रहता है, फिर दो साइड में रहता है, फिर ये पूरे चेहरे पर छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा आपके फेस पर अजीब तरीके से इन्फेक्शन की समस्या हो जाता है, तब उस समस्या को ये क्रीम जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर आपके चेहरे पर आपने खुजली कर दिया, जैसे कि अगर आपको एक्ने या पिंपल्स की जैसी समस्या है, वहाँ पर आपने उसे एक तरीके से फोड़ दिया, आपने फोड़ा फुंसी को, या उसे आप किसी कारण से हाथ आपका पड़ गया आप अपने फेर फेस पर, तो वहाँ पर पस निकलने लगता है, उससे और ज़्यादा इन्फेक्शन होने की समस्या बन जाता है। तो इन सारी समस्याओं को ये जो क्रीम है ना, जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये क्रीम डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। पिंपल्स और एक्ने की समस्या को ये क्रीम जड़ से ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। और जैसे कि अगर आपके स्किन पर बैक्टीरिया के कारण किसी भी प्रकार का कोई भी इन्फेक्शन है तो उस इन्फेक्शन की समस्या को ये क्रीम ठीक करने का काम करता है। और आपके स्किन पर अगर आपके स्किन पर किसी भी कारण से फफोले पड़ जाते हैं, वहाँ पर रेडनेस की समस्या आ जाती है, खुजली होने लगता है, आपके शरीर में कहीं पर अगर खुजली की समस्या हो तो तब भी आप ये क्रीम आप अपने स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हम आपको बताएंगे ये क्रीम आपको अप्लाई कैसे करना है। जैसे कि अगर आपके चेहरे पर पिंपल्स या फिर एक्ने की समस्या है तो सबसे पहले आप अपने फेस को पानी से धुल लें। धुलने के बाद में आप अपने फेस को साफ तौलिया से पोंछें। पोंछने के बाद में ये क्रीम आप अपनी उंगली में ले करके आप अपने फेस पर अप्लाई करें। जहां पर आपको पिंपल्स, एक्ने की समस्या है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या है, वहां पर आप ये क्रीम लगाएं। लगाने के बाद में आप कम से कम 20 से 25 मिनट तक एक एक तरीके से ये हम आपको बताना चाहते हैं कि आप धूप में ना निकलें। ये क्रीम लगाने के बाद में आपको धूप में नहीं निकलना है। और उसके बाद में अगर आप चाहें तो आप अपने फेस को डेटॉल या फिर साबुन से धुल सकते हैं। कम से कम आप ये कोशिश करें कि ये क्रीम आप जब भी लगाएं तब आप धूप में ना निकलें और ये क्रीम चार से पाँच घंटा आप अपने फेस को प्रॉपर बचा के रखें धूप से, ताकि ये जो क्रीम है आप अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई करें और ये आपके फेस को काफ़ी हद तक ठीक करने का काम करे। अगर आप धूप में नहीं निकलेंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। और जैसे कि अगर आपने ये क्रीम लगा लिया है और आपको कहीं धूप में निकलना है या फिर आपको कहीं बाहर जाना है तो सबसे पहले आप अपने फेस को पानी से धुल लें। धुलने के बाद में आप अपने फेस को साफ तौलिया में पोंछें, उसके बाद में आप धूप में जाएं। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस क्रीम का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि ये क्रीम आप लगाते हैं तो आपको और कोई क्रीम इस क्रीम के साथ में मिक्स करके नहीं लगाना, नहीं तो आपके चेहरे पर रेडनेस की समस्या हो सकती है, खुजली हो सकता है, इचिंग के जैसा महसूस हो सकता है। इसके सिवा और भी साइड इफेक्ट हो सकता है। इसके सिवा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएँ, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन उपयोग करें। कभी भी आप कोई भी क्रीम, कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।